हेलो दोस्तों, हिंदुस्तान की धरती पर ऐसे कई वीर हुए हैं जिन्होंने अपने शौर्य और साहस के दम पर दुनिया को अपने आगे झुका दिया। उनकी वीरता, उनके साहस को आज हर कोई याद करता है तो उसका सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे वीरों के बारे में बात करेंगे जिन्होंने हमें गर्व करने के कई मौके दिए हैं। ये सभी वीर एक से बढ़कर एक थे। हमें इनके गुणों को आत्मसात करना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर एक। नंबर एक पे है महाराणा प्रताप। इनका नाम जुबान पर आते ही हर हिंदुस्तानी का जो सर है फख्र से ऊंचा हो जाता है। ऐसे योद्धा, ऐसे ऐसे योद्धा जिन्होंने हर कष्ट और हर तरह के दुख को सहा, लेकिन उसने अकबर की अधीनता कभी स्वीकार नहीं की, बल्कि वीरता से लड़े और अकबर से लोहा लिया। आप उनकी वीरता का अंदाज़ा इस बात से ही लगा सकते हो कि स्वयं अकबर ने भी युद्ध में महाराणा प्रताप का सामना नहीं किया। आप उनकी वीरता का अंदाज इस बात से भी लगा सकते हो कि अकबर महाराणा प्रताप का नाम सुनते ही पसीने पसीने हो जाता था। नमन है ऐसे वीर को। महाराणा प्रताप ने कभी भी अकबर तथा मुगल साम्राज्य की अधीनता को स्वीकार नहीं किया था। तो बच्चों, ऐसे ये देश के महान वीर हमारे लिए प्रेरणा के स्रोत बने। हमें इनके गुणों को अपने जीवन में भी आत्मसात करना चाहिए। नंबर दो पर आते हैं वीर शिवाजी महाराज। भारत के महान वीरों में वीर शिवाजी का नाम शीर्ष पर था। इन्होंने हिंदुत्व की रक्षा करते हुए संपूर्ण भारत को एकजुट कर दिया था। इन्होंने अपने शौर्य व वीरता से मुगलों तथा आदिल शाह को कई बार धूल चटाई थी। वीर शिवाजी आज भी वीरता और उदारता के लिए विश्व भर में जाने जाते हैं। चलो नंबर तीन पर आते हैं चंद्रगुप्त मौर्य। गुरु चाणक्य के सहयोग से अपनी वीरता से चंद्रगुप्त मौर्य ने इतिहास के महान योद्धाओं में अपनी अलग ही छाप छोड़ दी थी। चंद्रगुप्त मौर्य की वीरता का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हो कि उन्होंने सिकंदर के प्रधानमंत्री को बुरी तरह पराजित किया। नमन है ऐसे वीरों को। नंबर फोर पर आते हैं prithviraj chauhan. Prithviraj chauhan एक ऐसे वीर जिनको अंतिम हिंदू सम्राट के नाम से भी जाना जाता है, जिन्होंने मोहम्मद गोरी को सत्रह बार युद्ध में पराजित किया और हर बार उसे जीवन दान दिया। आखिर में धोखे से मोहम्मद गोरी ने उन्हें बंदी बनाया था, फिर उनकी आंखें भी निकलवा दी थी मोहम्मद गोरी ने, लेकिन फिर भी चंद्रवरदाई के सहयोग से उन्होंने यानी कि prithviraj chauhan ने बिना आंखों के देखे भी, भी तीर मारकर मोहम्मद गोरी को मौत के घाट उतार दिया। आज इनका नाम सुनते ही हर हिंदुस्तानी का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। चलो नंबर फाइव पर आते हैं कृष्णदेव राय जी। दक्षिण के महान राजा कृष्णदेव राय जी, जो कि विजयनगर के शासक थे, ये अपने वंश के तीसरे शासक थे। इन्होंने दक्षिण की तरफ मुगलों को कभी घुसने ही नहीं दिया, यानी कि मुगल जो थे दक्षिण की तरफ कभी गए भी नहीं थे इनके डर से। इन्होंने कई मंदिरों का निर्माण करवाया। ये सबसे ताकतवर हिंदू राजाओं में से एक माने जाते थे। इनके कारण दक्षिण में बाबर ने भी कभी आक्रमण करने की हिम्मत तक, तक हिम्मत तक नहीं की थी। ऐसे महान थे भारत के ये वीर। ऐसे महान वीरों को मैं सत सत नमन करता हूँ। तो दोस्तों, यह था मेरा वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दें और आपको लगता है कि ये जानकारी दूसरों तक पहुंचनी चाहिए तो इसे शेयर भी कर दें और कमेंट में इस वीडियो के प्रति सुझाव भी दें। चलो मिलते हैं किसी नई वीडियो में फिर किसी नई कंटेंट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।